सभी भक्तगणों को नमस्कार। मैं हूँ डॉक्टर Uma Shree और मैं आपका बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बता रही हूँ कि अगर ब्यूटी पार्लर वाले कुछ गलतियाँ करते हैं तो किस तरह से उनको बद्दुआ लगती है। बद्दुआ पर एक बड़ी सीरीज़ बना रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों का जीवन शापित हो जाता है बद्दुआ से और उनको पता नहीं होता कि क्यों हो रहा है ऐसा। कई बार लोग कहते हैं पूजा पाठ, हम दान जाप सब करते हैं, फिर भी ज़िंदगी में वो सफलता नहीं मिल रही है जिसके बारे में सोचते हैं। तो इसके पीछे क्या कारण है, आइए जानते हैं। आज का जो विशेष एपिसोड है ये ब्यूटी पार्लर वालों को ही समर्पित है, उन पर ही केंद्रित है। और अलग-अलग सीरीज़ बना रही हूँ, अलग-अलग प्रोफेशन से जुड़े हुए लोगों के बारे में बता रही हूँ, अलग-अलग जीवन शैली से जुड़े हुए लोगों के बारे में बताऊँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे एक से बढ़कर एक बेहतरीन जानकारी आपको प्राप्त हो सके। मेरे 20 वर्ष से अधिक वर्षों की जो साधना है उसका लाभ आपको मिल सके, इसके लिए डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी दी हुई है, उसके थ्रू आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ब्यूटी पार्लर वाले ऐसे कौन से काम नहीं करें भूल कर भी, नहीं तो हो सकता है उनको धनार्जन तो बहुत हो जाएगा लेकिन बद्दुआ ज़रूर लगेगी। और बद्दुआ जीवन काल में कब फलीभूत होती है? जिस समय आपका टाइम ख़राब चल रहा हो, जिस समय आपकी जन्म दशा ख़राब चल रही हो, जब लोग ये कहते हैं कि अब दवा काम नहीं आ रही, अब दुआ की ज़रूरत है, तो उस समय आपके ये जो संचित कर्म जो पाप या पुण्य की श्रेणी में है तब काम आते हैं। तो ये ना सोचें कि अभी हमने अभी तो फ़ायदा उठा लिया, बाद में बात का बाद में देखेंगे। जीवन में कभी भी कोई भी विकट परिस्थिति आ जाती है, जब जैसे बोलते हैं ना कि अच्छा कर्म, अच्छा किया हुआ काम उस समय काम आता है। आड़े वक्त में जो चीज़ें काम आती हैं वो सब निष्फल हो जाती हैं अगर पार्लर वाले इस तरह का काम करते हैं। नंबर एक पर सुनिए, पहली चीज़ तो ये, क्योंकि ये मैंने बहुत रिसर्च किया है इस पर, बहुत लोगों से बाकायदा बात की है मैंने और तब जाके ये परिणाम सामने आए हैं। कुछ पार्लर वाले, देखो पर्टिकुलर किसी व्यक्ति विशेष पर नहीं है, जो ऐसा नहीं करते हैं ना तो प्लीज़ आप अपने पे मत लेना, ये वीडियो आपके लिए नहीं है। लेकिन जो लोग करते हैं वो सावधान ज़रूर हो जाएं, और सावधान भी नहीं होते हैं तो मेरा क्या लेंगे आप, मेरा काम है आपको सिर्फ जानकारी देना, मानो तो मानो, नहीं तो मत मानो। लेकिन मैं बेहतरी के लिए ही बताती हूँ और मेरा प्रयास यही रहता है कि मैं आपको सही मार्ग दिखा सकूँ। अब चलना ना चलना आपके हाथ में है। अगर अनजाने में गलती होती है तो उसे माफ़ किया जा सकता है, लेकिन अगर जो बातें मैं आपको बता रही हूँ वो बातें आपको पता लग गई, उसके बाद भी आप उसी गलत मार्ग पर चल रहे हैं तो फिर आप ही मालिक हैं अपनी किस्मत के। आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहली चीज़ जो पार्लर वाले करते हैं, और मैंने बाकायदा बातचीत की बहुत लोगों से, बहुत लोगों से बातचीत की मैंने, कुछ एम्प्लॉई से बात करी तो ये चीज़ सामने आई। कुछ ऐसा नहीं करते होंगे, लेकिन जिसने मुझे बताया उसने अपनी नौकरी छोड़ने का एक बहुत बड़ा कारण बताया। वो एक बहुत बड़े पार्लर में काम करती थी और उसने उसका एक कारण बताया जो मैं आपसे अब शेयर कर रही हूँ। वो ये था उसको इंस्ट्रक्शन थे, जो ऑनर थे पार्लर वाली, उनसे, उनकी तरफ से इंस्ट्रक्शन थे कि तुम महँगी क्रीम में सस्ती क्रीम मिलाओ, बल्कि सस्ती क्रीम से ही फेशियल कर दो। जिस फेशियल के दो से तीन हज़ार ले रहा था वो पार्लर वाले, वो फेशियल न केवल दस बीस रुपये में किया जा रहा था, मतलब इतनी पैसे की भूख थी उस पार्लर वाले को, ये उस लड़की ने बताया। और उसने वहाँ पर जॉब छोड़ दिया। उसने कहा दीदी इसी वजह से जॉब छोड़ा, और अब वो अपना ही पार्लर खुद का खोल रखा है उसने, और चाहे गरीबी में ही सही, कैसे भी सही, ईमानदारी से अपना काम कर रही है। जैसा कि उसने बताया, आप कितना कर रही है नहीं कर रही है ये भगवान जाने या वही जाने, लेकिन उन्होंने मुझे बताया ज़रूरी है कि ऐसा अक्सर पार्लर वाले करते हैं। दूसरा मैं स्वयं बताती हूँ, जयपुर में नाहरगढ़ रोड है, आप कभी ट्राई करना, वहाँ पर कुछ सामान मिलता है जो कि होलसेल दुकानें हैं। वहाँ पर एक बार मैं गई, मैं इसलिए गई कि वहाँ पर बहुत सारा सामान रीज़नेबल प्राइस पे मिल जाता है। और आप जानते हैं यूट्यूब पे भी जब वीडियो बनाते हैं तो कॉस्मेटिक्स और इनकी ज़रूरत पड़ती है, कई बार मेकअप वगैरह करके वीडियो बनाते हैं, कई बार बिना मेकअप के भी बना देते हैं, तो वहाँ वैरायटी बहुत मिल जाती है। उस दृष्टि से मैं भी गई थी एक बार वहाँ अपनी रिश्तेदार के साथ में, और वो जो मेरी रिश्तेदार हैं वो एनजीओ चलाती हैं, और उन्होंने अपने गरीब महिलाओं को प्रशिक्षण देने के लिए उन्होंने पार्लर का कुछ कोर्स भी चालू कर रखा था गरीब महिलाओं को एनजीओ के थ्रू। तो वहाँ पर उनको भी सस्ते में सामान वामान दिलवाने के हिसाब से उनको लेना था, तो उनके उनका परिचय था किसी शॉप से, तो वहाँ हम गए और वहाँ हमें जो जानकारी प्राप्त हुई वो चौंकाने वाली थी। जब मैंने <clears throat> ये पूछा कि भाई कोई अच्छी सी क्रीम बताओ, तो उन्होंने बोला कि ए, मैंने एक, एक रखी हुई क्रीम के बारे में पूछा कि या क्या ये पार्लर वालों के लिए है, तो उस दुकान वाले ने जवाब दिया जी पार्लर वाले पार्लर वाले वालों के लिए तो ये अमृत है, क्या यूज़ करते हैं ज़रा हमसे पूछो आप, ये तो बहुत बढ़िया क्रीम है। जबकि वो क्रीम बहुत सस्ती थी, बहुत ही सस्ती थी, सौ दो सौ रुपये की क्रीम होगी। बोले अरे पार्लर वाले तो ये भी यूज़ नहीं करते, ये जवाब था उनका। तो यहाँ जो इतनी विस्तार से बात कर रही हूँ मैं, हो सकता है कुछ लोग इसको माने ना माने। और ये देखो मैं पहले ही डिस्क्लेमर दे चुकी हूँ, मैं व्यक्ति विशेष के लिए नहीं हो रही हूँ, जो मार्केट में चल रहा है मैं उसकी बात कर रही हूँ। जो अच्छे पार्लर वाले हैं, जिनका खुद का प्रोडक्शन है, वो अपने हिसाब से काम करते होंगे। लेकिन कुछ लोग, एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है, आपको पता ही है ना। एक आध लोग कुछ गलत काम करते हैं तो सभी पर प्रश्न चिन्ह लग जाता है, ये होता आया, आप जानते हैं इस बात को। तो सस्ती चीज़ लेना, नकली चीज़ मिलाना, फेशियल में जो फेस पैक लगता है, आप चंदन का बता रहे हो, यूज़ क्या कर रहे हो, ये सारी चीज़ें सारी चीज़ें बद्दुआ खाने की श्रेणी में आती है और ऐसे बद्दुआ लगती है। आपने अपने आप को तो तसल्ली दे दी कि क्लाइंट है, उस बेवकूफ़ बेवकूफ़ को क्या पता चलेगा, क्लाइंट तो बेवकूफ़ है, उसको कुछ पता ही नहीं चल रहा है। लेकिन जो ऊपर एक बहुत बड़ी शक्ति है ना, जिसके नाम का दिया आप अपने भी मंदिर में रोज़ाना लगाते होंगे, आप उस शक्ति के साथ छलावा कर रहे हो। वो आपको कहता है मेरे बंदे ईमानदारी से काम कर, मैंने तुझे सब कुछ दिया है, ईमानदारी से काम कर। लेकिन आप क्या करते हो, आप अपने ही क्लाइंट की आंखों में धूल झोंकते हो। तो ये बद्दुआ की बहुत बड़ी वजह है। अगर ऐसा करते हो तो रुक जाओ, रुक जाओ, मत करो ये सब गलत काम।
अगर आपने किसी क्लाइंट से पाँच सौ रुपये लिए हैं और जो चीज़ आपने बताई है वही यूज़ करिए। मेरा स्वयं का एक अनुभव है, एक बार मैं किसी पार्लर में गई थी। हालांकि मैं बहुत कम जाती हूँ पार्लर, बहुत ही कम जाती हूँ। साल में शायद अब तो मेरे एक या दो चक्कर लगते होंगे। शादी से पहले तो मैं रेगुलर जाती थी, पर अब मैं नहीं जाती हूँ। इसका कारण है कि बहुत बड़ी साधना, बहुत बड़ा आध्यात्म में आने के बाद ये सब चीज़ें गौण लगने लगती हैं और इनकी तरफ इतना रुझान नहीं रहता है। ये सत्य बता रही हूँ मैं आपको, दिल की जो बात है वही मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ। लेकिन जब एक बार गई मैं पहले, ये दो तीन साल पहले की बात है, तो उस पार्लर वाले ने एक्सपायरी डेट का सामान रख रखा था। जनरली लोग ये छोटी छोटी बातें देखते नहीं हैं, और अगर आप किसी को कुछ ऐसी बात बोलते भी हो ना, तो वो बोलते हैं अरे आप पहले क्लाइंट हो जो इस तरह की बात कर रहे हो, हमसे तो आज तक किसी ने नहीं पूछा। लोग आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। भरोसा करने वाले ही मित्रों धोखा खाते हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि जो पार्लर वाले हैं अगर इस तरह की बातें करते हैं तो ये बहुत बड़ा पाप है और मेरा विनम्र निवेदन है आपसे, आप अपने कर्म खाते ख़राब मत करो। बद्दुआ की अलग अलग सीरीज़ बन रही है, उसमें पार्लर वाले ये हैं कि आप क्रीम के नाम पर अगर धोखाधड़ी कर रहे हो, फेशियल कोई आपसे करा रहा है, आप धोखाधड़ी कर रहे हो, तो बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो, बहुत ज़्यादा गलत कर रहे हो। ग्राहक जो होता है भगवान का रूप होता है, क्लाइंट है तो आपका पार्लर चल रहा है। तो इसलिए आटे में नमक जितना भी नहीं करना चाहिए, लेकिन आट नमक में आप आटे जितना कर रहे हो तो ये बहुत बहुत गलत है। सुधार लीजिए अपनी आदतें और बद्दुआ मत लगने दीजिए, क्योंकि अच्छे बुरे कर्म न जाने आड़े वक्त में कब काम आए। तो पार्लर वालों को ये बहुत बड़ी वजह होती है जो बद्दुआ लगती है। दूसरी वजह और बताती हूँ, दूसरी वजह बताती हूँ। पार्लर वाले क्या करते हैं, टॉवल्स क्लाइंट को बोलते हैं अभी अभी बस आपको ही दिया है निकाल कर फ्रेश, और जबकि वो तीन चार बार यूज़ किया हुआ होता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अनहाइजीनिक आप चीज़ें काम में ले रहे हो। सबसे बड़ी चीज़ है कि आप प्रोडक्ट के नाम पे झूठ बोल रहे हो तो आपके ग्रह पीड़ित हो रहे हैं, क्योंकि आपका जो रूलिंग प्लैनेट है वो वीनस है, और वीनस खुशियाँ देता भी है तो छीन भी लेता है एक झटके में। तो इसलिए शुक्र आपसे आपकी खुशियाँ छीन सकता है। आप किसी भी तरह की बेईमानी मत करिए, किसी को धोखा मत दीजिए, ईमानदारी से काम करिए। अगर हर आदमी ये शपथ ले लेगा कि मेरे बेईमानी करने से बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है और मुझे अपने अंदर बदलाव लाना है, तो वाकई में समाज में बदलाव आएगा और हर तरफ ईमानदारी का बोलबाला रहेगा। आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। परमात्मा आपको सद्बुद्धि दे और आपको सदा खुश रखे।